हलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम सेयर करेंगे आपके साथ अर्कोच आलू की सरसो वाली सबजी की रेसिपी बहुत टेस्टी यह सबजी बनके तैयार होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है एक पर देखिएगा विडियो को लास्ट तक रेसे पी आपको पसंद आएगी तो चलिए हम बनाते हैं अर्कोच आलू की सरसो वाली सबजी तो सबसे पहले यहाँ पे हम अर्कोच ले लिए हैं और बिहार में इसे बहुत जगा बीरिया भी कहते हैं यह खेसारी के साग का अर्कोच है जब किसी स साग का जब सीजन होता है तब इसे बना के रख लेते हैं और जब इसका सीजन नहीं रहता है तब इसे बना के खाते हैं इसे बेसन में लपेट के साग को अच्छे से साप करके धो के बेसन में लपेट के सुखा देते हैं तो फिर यह ऐसा बन जाता है और इसे अर्कोच भी बीरिया भी कहा जाता है जब इसका सीजन नहीं रहता है तब आप इसे बना के खा सकते हैं बहुत टेस्टी इसकी सबजी बनके तयार होता है सबसे पहले हमें हाँ पेस्ट बना लेंगे इसके लिए दो चम्मच पीला सरसो थोरे से लहसन की कलिया और एक छोटे साइज के प्य आलू को अच्छे से साप करके छोटे छोटे टुक्रे में कट कर लिए हैं आप चाहे तो आलू को बॉयल करके भी ले सकते हैं पर हम यहाँ पे कच्छा आलू लिए हैं और आलू को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे तो यहाँ पे आलू हमारा अच्छे से फ्राई हो गया ह है और जादा इसके उपर हमसे ब्राउन लेयर नहीं लाना है। αλλά यहां सिसे पुर में निकाल ली को godtकिते और जो तेल बच अउसने अर्कोच को अवं करोडिक लेंगे अश्यों कहा अड़ा, कमारा फ्राई हो गया है तो इसे निकाल लेते हैं हम कुरे कोच को निकालेगे और इसमें निकाल लेंगे और तुराइ निकाले ज 애मारि और तो पुरा साफ करके इसमें तो चम्मच सरसो मैं पर बूलेगे एक चौथाई चम्मच हिंग डालेंगे और थोड़ी देर इसे भून लेंगे अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले तो गैस को बिल्कुल सीम कर दीजेगा और इसमें डालेंगे तीखा वाला मिर्ची पॉडर है यह आधा चम्मच से थोड़ा सा ज्यादा और आधा चम्मच हलदी पॉडर और एक चम्मच हमें आपे कस्मिरी लाल मिर्ची पॉडर लिए हैं इससे साग का सबजी का कलर बहुत सुन्दर आएगा और इसमें अब हम वो पेस्ट डाल देंगे जो सरसो प्याज टमाटर को पीस के बनाये थे सबको एक ही साथ हम पीस दिये थे और अब हम हमें इसे अच्छे से भूनना है तब तक मसाले से तेल आपको अलग न दिखने लगे सरसो का मसाला बहुत जल्दी भूना जाता है जादा देर हमें इसे नहीं भूनना होता है नहीं तो इसमें हलका सा करवाहत आ जाता है यहां पे टेस्ट के नुसार आप नमक डाल दीजे और इसे चलाते हुए भून लीजे तो यहां पे आप देख सकते हैं हलका सा यह गाढ़ा हुआ है थूरी दिर और हम इसे भून लेंगे यहां पे आप देखेंगे किनारे किनारे हलका हलका सा तेल दीख रहा है तो बस इतना ही हमें भूनना इसे जादा हम नहीं भूनेंगे सरसू के मसाला को अगर आप जादा देट भूनेंगे ना तो हलका सा करवा हटा जाता है इसमें अब इसमें हम डाल देंगे साग और आलू जो फ्राई करके रखे हुए हैं तो यहाँ पे पूरे साग और आलू को हम रख दिये हैं इसे एक से डेर मिनट तक मिलाते हुए आप भून लिजे और इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए करीब एक से डेर मिनट भून लिए हैं अब इसमें हम पानी डालेंगे तो एक कप पानी डालके इसे अच्छे से मिला लेंगे और उसके बाद एक कप पानी और डालेंगे आप जैसा ग्रेवी पसंद करते हैं गाड़ा पतला उस हिसाब से इसमें पानी मिला लीजिए और कोच थोरा सा जादा पानी सोकता है क्योंकि इसमें बेसन भी रहता है तो इसलिए थोरा सा जादा पानी डालिएगा और अभी हमें इसे पकाना भी है आलू को भी पकाना है साग को भी पकाना है तो थोरा सा जादा ही पानी डालिएगा cover करके 5-6 मिनट हम इसे पका लेंगे और यहाँ पे 6 मिनट complete हो गया है चेक कर लेंगे बीच में भी आप इसे चलाते रहिएगा चेक करते रहिएगा और यहाँ पे साख बहुत अच्छे से पक गया है खुल गया है आप देख सकते हैं और आलू भी सीज गया है अलग अलग टाइम लगता है पकने में तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर ढखके छोड़ दिये थे और यह सबजी थोड़ा सा ठंडा हुआ है तो अब हम इसे सर्ब कर लेते हैं बहुत टेस्टी यह सबजी बनके तयार होता है अगर आप बिहार से हैं तो आपको पता ही होगा और आपको पसंद भी आएगा यह सबजी की रेसिपी क्योंकि बहुत टेस्टी यह बनके तयार होता ही है सबको पसंद आता है तो एक बार ट्राइ कीजिएगा और बताइगा कि कैसा लगा मेरा यह रेसिपी अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल का बटन भी प्रेस कर लीजे ताकि मेरा हर वीडियो आपके पहुंच सके वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजे सेर कीजे कमेंट कीजे और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें जरूर बता दीजे ताकि हम उसे सुधार सके थैंक्यू मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ